हलो गुड इवनिंग ये ब्लॉग मैं साम से बना रही हूँ और अभी मा बेटी निकले है आउटिंग के लिए और मैं आई हूँ बेटी के पास बेटी कि सहर में रहती है क्या करती है अगर इसकी जानकरी आपको चाहिए तो वीडियो के लाश्ट तक बने रही है आपको पता चल जागा कि कौन सा सहर है और आपको अगर पता चल जाए तो कमेंस बॉक्स में बताईए कि ये कौन सा सहर है तो यहाँ पे तीन दिन का छुट मज़े करेंगे और यहां मैं साम के टाइम में निकल ली हूँ बेटी के साथ तो यहां मार्केटिंग के लिए आई हूँ हलका फुल का मार्केटिंग करूंगी बेटी की कुछ आफशक्ता की चीज़े हो सब लोगी सबसे पहले मैंने यहां पे एक छोटा शा शॉप देखा ज होसे की आईटम सब तो वो लोग काफी भीर करके हां आते हैं तो मैंने भी देखा और कुछ मुझे भी बहुत अच्छा लग रहा था यह हलाकि यह सब आईटम बहुत पहले चलते थे लेकिन आजकल फिर से चलन में आ चुके हैं तो मैं भी कुछ लूंगी दो-चार आईट यह नहीं पता चला कि जन्माष्टमी है अभी लगभग एक दो हपता बाद लेकिन अभी सेहीं यहां कि उसाज गया यहां एक गुपाल मंदीर है इतना खुपसत तरीकी से सजाय थे इस मंदीर को सिर्फ फ्लावर का डेकोरेशन था उस रास्ते से जब गुजरी तो इतनी अच्छी खुश्बू आ रही थी फ्लावर की और आप देख सकते हैं पूरी की पूरी मंदीर को नेचरल फ्लावर से सजा रखा है पूरा दम बिल्कुल राजशा ही लग रहा था देखने से हर कॉर्णर पे अच्छी रेकुरेशन की गई थी तो यहां हमने भी थोरी देर स श्री किष्णा भगवान का डोला लगा हुआ था तो मैं भी गई मैंने भी डोला जूला जूलाया और आज से ही यहां तैयारी हो गई है लगता है श्री जन्माष्टमी तक यह कार्शक्रम चलता रहेगा लास्ट येर भी मैं आई थी तो दोला वैगरा नहीं था जन्माष शुरत तरीकिसा सजाते हैं उसके बाद से डोला वैगरा सजाने के बाद से जब आउटिंग पे निकली तो कुछ न कुछ स्ट्रीट फूड तो बनता है और यहां पे एक कॉर्णर है चौपाटी बोलते हैं उसको बंबे की चौपाटी नहीं इसके सहर की चौपाटी तो य आइनेपल फिलेवर को बहुत ही स्वाधिस्ट बनाया था और लोगने हलका खाया और मैं कहीं जाती हूं तो मुझे तो फुल्की चाहिए होते हैंक्कित मेने फुल्गी का भी लुफ्ट उठाया और घर केलिए हम लोगों ने खाना रास्ते में वहीं पे दोजा और इल्ली पेक करा लिया और उसके बार से हम लोग वहां से निकल लिये हैं चैसे कि इस तरफों क्वेस्ट all hard it's a love conquest it's that sweet like honey dripping from a golden it's the soundtrack to myself कि आपका कि आपका हूई है कि आपका झाल कि वापिस आ चुकी हूँ घर के पास ही बेटी के नन्यम उन्हें दोस्त लोग मिल गया तो उन्हें थोड़ा बिस्किट वेगर रखी लाया और अब मैं अपना करती हूँ ब्लॉग यहीं पे समाप मिलते हैं अगले ब्लॉग में तब तक के लिए बाय गुड़ नाइट हुआ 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 है